Hey guys, welcome back to my channel. So in today's video we'll be discussing what is agile methodology. एक ब्रीफ ओवरव्यू मैं आपको देने वाला हूँ कि अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो या फिर अगर आपको नहीं पता AGILE क्या है तो आपको एक बेसिक ओवरव्यू उसका मिल जाएगा पूरा डिटेल में। एंड सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप किसी भी IT industry में जाते हो तो जनरली क्या होता है, पहले ना वाटरफॉल मॉडल अप्रोच हमारी यूज़ हुआ करती थी फॉर एनी एप्लीकेशन अगर हम कोई डेवलप कर रहे हैं, राइट। अब उसमें क्या होता था कि अगर आपको सपोज सबसे पहले हम क्लाइंट से मिले, हमने रिक्वायरमेंट्स लिए, अच्छा मेरे को ऐसे ऐसे प्रोडक्ट बनाना है, then हमने उसके बाद उसका रिक्वायरमेंट एनालिसिस मतलब रिक्वायरमेंट गैदरिंग हो गई, फिर उसके बाद हमने क्या करना है अपना, हमने प्लानिंग करी, ठीक है, हमने डिजाइन बनाया, फिर हमने इंप्लीमेंटेशन स्टार्ट किया, कोडिंग वगैरह करी, फिर अपना टेस्टिंग करी, फिर फाइनली जो हमारा प्रोडक्ट वगैरह हो गया हमने सिंपली अपना डिप्लॉय कर दिया। अब सीन क्या होता है इस पूरे लंबे प्रोसेस में, अब पहली बात तो कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कस्टमर ने अपनी रिक्वायरमेंट स्टार्टिंग में दे दी, उसके बाद अगर आपका आप कहते हो मेरे को छः महीने लगेंगे इस काम में, छः महीने में हमने उसको फिर बाद में एक प्रोडक्ट दिखाया, सपोज कि this is your product, but हो सकता है कि यार कस्टमर सेटिस्फाइड ना हो कि यार वो कुछ और चाह रहा हो, हमने कुछ और समझ लिया और हमने कुछ और बना दिया हो, राइट। तो वो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। लाइक और एक और अगर हम डिस्कस करते हैं सिनेरियो, लाइक अगर उसने बोला, हमने बोला कि डेवलपमेंट टीम जो है उसने बोला कि मेरे को छः महीने लग जाएंगे आपके इस प्रोडक्ट को बनाने में, फिर उसके बाद सपोज कस्टमर आते हैं बीच में कि नहीं यार मेरे को ये ये रिक्वायरमेंट्स भी हैं, चार महीने बाद वो आके हमको बोलता है, तो फिर वो सारी चीज़ें उसको मैनेज करना प्रॉब्लम हो जाती है, right. So that's why waterfall model में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, ये मैंने आपको दो तीन स्पेसिफिक गिनवा दी हैं। बाकी तो फिर इसीलिए हमारा AGILE Methodology का हमारा कंसेप्ट जो है यहाँ पे आया है इनटू पिक्चर। अब what is agile, agile का अगर आप सिंपल इंग्लिश मीनिंग सर्च करते हो दोस्तों तो दैट इज सिंपली क्विक, ठीक है, मतलब जल्दी हमारा काम होना बेसिकली। तो AGILE में हमारा होता क्या है, AGILE जो आपकी मेथोडोलॉजी है बेसिकली, इसमें गाइज हम मतलब हमारे शॉर्ट शॉर्ट स्प्रिंट्स वगैरह होते हैं, मतलब स्प्रिंट इन द सेंस मैं आपको बताता हूँ, sprint is just a duration, जैसे कि स्प्रिंट हमारा दो वीक का हो सकता है या चार वीक का हो सकता है, मतलब एक शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम है। एंड अगर मैं आपको बेसिक बताऊँ कि AGILE में होता क्या है, AGILE में यार ये होता है कि अगर कोई रिक्वायरमेंट बीच में आ रही है हम उसको एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, मतलब बेसिकली ये है कि हम एक शॉर्ट ड्यूरेशन में कस्टमर को एक प्रोडक्ट दिखाएंगे, मतलब प्रोडक्ट इन सेंस कि हमने सपोज एक बेसिक प्रोडक्ट बना लिया, उसके कुछ फीचर्स हमने दिखा दिए कि हाँ चलो तीन, सपोज एग्जांपल लेते हैं कि हमने तीन हफ्ते का एक स्प्रिंट रखा है, जनरली आपका दो वीक से चार वीक तक एक स्प्रिंट हो सकता है। स्प्रिंट मतलब बस एक वही है कि एक ड्यूरेशन है आपका, राइट। तो सपोज हमने बोला कि हम दो दो हफ्ते में आपको ये ये प्रोडक्ट्स फीचर आपको दिखा देंगे करके, तो सपोज हमने अपना पहले स्प्रिंट में अपना काम किया, पूरे डेवलपमेंट टीम ने काम किया, एंड सपोज हमारा जो कस्टमर है उसको हमने दो हफ्ते बाद दिखाया कि देखो हमारा ये ये करके प्रोडक्ट बना हुआ है। अब अगर वो सेटिस्फाई नहीं है, उसको लगता है कि नहीं यार इसमें ये कमी है या फिर इसमें ऐसा नहीं मैं ऐसा चाह रहा हूँ, तो उन सब चीज़ों को आप मतलब चेंज कर सकते हो, राइट। तो ये हमारा सिनेरियो होता है इन AGILE Methodology. अब AGILE में गाइस आपकी जो पूरी टीम काम करती है जनरली सात से आठ बंदे होते हैं, ठीक है, मतलब अप्रॉक्सीमेटली इतने होते हैं। तो हर एक बंदा अपना ही खुद एक सॉर्ट ऑफ मतलब इसमें कोई वो नहीं होता कि ये हमारा बॉस है, सब इक्वली ट्रीट होते हैं, सब लोग अपने हिसाब से काम करते हैं, तो पूरी टीम एज अ टीम काम करती है, राइट। मतलब बेसिकली कोई वो नहीं होता कि ये मेरा बॉस है, कोई हायरार्की नहीं होती बेसिकली। तो ये आपका बेसिक सा सिनेरियो है। तो आफ्टर अ स्पेसिफिक टाइम हम एक प्रोडक्ट बनाते हैं डिलीवर हम करने के लिए, ठीक है, वर्किंग प्रोडक्ट हमारा होता है वो, उसमें कुछ फीचर्स होते हैं हम दिखाते हैं after our one sprint. Sprint की मैं जब बात कर रहा हूँ तो यार ये जो मेरी AGILE Methodology है ना, इसके कुछ स्पेसिफिक आपके लाइक तरीके होते हैं, जैसे आप स्क्रम कर सकते हो, स्क्रम एक S C R U M Scrum is your approach, Kanban हो गया, ठीक है, आपकी एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग हो गई, एंड आपके ये कुछ मेथड्स होते हैं। तो बेसिकली जो मैं आपको बता रहा हूँ स्प्रिंट वाली बात, तो स्प्रिंट मतलब वही हो गया ड्यूरेशन आपका, ये आपका स्क्रम में यूज़ होता है, राइट। तो ये आपका सिनेरियो है बेसिकली। अब इसमें क्या होता है, अब चार आपकी वैल्यूज़ होती है, ट्वेल्व प्रिंसिपल्स होते हैं। तो ये सारी डिटेल में अगर आपको वीडियो जानना है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं AGILE की एक स्पेसिफिक अलग से सीरीज स्टार्ट कर दूंगा। तो ये आपका बेसिक सिनेरियो हो गया। यानी फिर आप कॉलेज स्टूडेंट, आपको पता चला होगा कि इंडस्ट्री में ज़्यादातर प्रोडक्ट्स, प्रोजेक्ट्स वगैरह जो बन रहे हैं AGILE Methodology पे ही बन रहे हैं। अगर आपको नहीं पता है, आप इसके बारे में एक्सप्लोर कीजिए कॉलेज में, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। एंड अगर स्पेसिफिकली बात करते हैं यार कुछ कंपनीज़ की, तो फिर आपको AGILE का सर्टिफिकेशन भी मैंडेटरी करना होता है, ताकि मतलब जैसे आप किसी प्रोजेक्ट में डलते हो तो आपको पहले एक AGILE सर्टिफिकेशन है उसको आपको कंप्लीट करना होता है। मतलब कुछ कंपनीज का स्पेसिफिक भी होता है कि आप एक स्पेसिफिक एग्जांपल, कोई कंपनी एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड कंपनी ने अपना एक स्पेसिफिक AGILE सर्टिफिकेशन का टेस्ट बना रखा है, you have to clear it and then only आप अपना प्रोजेक्ट वगैरह में डल पाओगे। तो ऐसे भी कुछ रूल्स होते हैं कुछ कंपनीज में। तो आप AGILE के बारे में ज़रूर से एक्सप्लोर कीजिएगा। एंड इफ यू वांट कि मैं videos बनाऊँ AGILE के फ्यूचर में, तो आप कमेंट करके बताइएगा, ज़्यादा कमेंट्स आते हैं तो I surely like start a series on Agile also, ताकि आपको बेसिक आइडिया हो जाए। तब तक आप AGILE मतलब एक्सप्लोर करो कि स्क्रम क्या होता है, कानबान अप्रोच क्या होती है, राइट, एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग क्या होती है एंड सो ऑन। तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एंड फ्यूचर में भी ऐसे videos आते रहेंगे, इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, ऐसे इसके मैं शॉर्ट्स वीडियो भी डाले हुए हैं कि what is important for industry level, आपका Docker continuous integration and so on, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सो नए चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा एंड आपको बहुत सारे videos ऐसे ही मिलते रहेंगे फ्यूचर में। सपोर्ट करो भाई को, सब्सक्राइब करो चैनल को एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। बहुत सारे एजुकेशनल videos डले हुए हैं चैनल पे, इंटरव्यूज रिलेटेड वीडियो डले हुए हैं, जाइए चेक कीजिए। And thanks for watching, take care, good bye, जय हिंद, वंदे मातरम।